श्री शिव पुराण कथा का सार। पांचवां अध्याय। भांति भांति से शिव की पूजा, सती लगी करने, नीलकंठ शंकर भोले का ध्यान लगी धरने। शिव होकर प्रसन्न सती को वर देने आए, सती हुई मन मगन सदाशिव जब सम्मुख आए। बोले शिव देवी अपना इच्छित वर बतलाओ, जो भी चाह तुम्हारी पूरी हमसे करवा। पति रूप शिव को पाऊं, शिव दासी बनी रहूं, शिव अतिरिक्त जगत का कोई पुरुष नहीं चाहूं। तथास्तु कह शिव शंकर तब अंतर ध्यान हुए, हर्ष सती को हुआ, पति शंकर भगवान हुए। चाल मेरी सफल समझ लीजे, रिद्धि सिद्धि का शंकर भोले हमको वर दीजे, हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे। शंकर जी ने मुझे बुला, सती वर वृतांत कहा, वह ब्याह को तैयार शब्द यह सत्य सुखांत कहा। दक्षराज को खबर गई शिव शादी को आवे, साधन सभी जुटाए, बराती ढंग से ठहरावे। मीठा और पकवान व्यंजन अनगिन बनवावे, आदर और सत्कार सभी का पूरा करवावे। मैं और विष्णु बने बराती, शंकर बैल चढ़े, बन ठन चली बरात, दक्ष स्वागत में आप खड़े। स्वर्ण कलश ले हाथ दक्ष ने, शिव के पग धोए, विधिवत भावर डार, विदा बेटी को कर रोए। विदा शिव और सती कीजे, रिद्धि सिद्धि का शंकर भोले हमको वर दीजे। हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे। एक समय उस दक्षराज ने यज्ञ किया भारी, सभी देव ऋषि मुनि बुलवाए, आए नर नारी। मैं और सरा यज्ञशाला में दोनों जा पहुंचे, बाद हमारे तभी वहां शिव शंकरा पहुंचे। मैंने कहा, कृपा हुई शंभो आप यहाँ आए, बड़े हमारे भाग्य आपके जो दर्शन पाए। तभी सभा में रौबदाब से दक्षराज आए, सब राजे उठ खड़े हुए, हम तीन न उठ पाए। माना निज अपमान, दक्ष के नेत्र अंगार हुए, शंकर को उदंड मान पैनी तलवार हुए। क्रोध में दक्ष राज खीझे, राज खीझे, रिद्धि सिद्धि का शंकर भोले हमको वर दीजे। हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे। अहंकार में भरे क्रोध से कड़ुवे वचन कहे, शिव है बड़ा अशिष्ट, घमंडी मन में मगन रहे। सभी देवताओं ने उठकर मेरा मान किया, मात पिता कुलहीन शिव ने ही अपमान किया। जबकि जमवाई है मेरा, फिर भी अज्ञानी है, जानबूझकर शिव ने की भारी नादानी है।
मैं देता हूँ शाप यज्ञ में भाग न पाओगे, मूर्ख जैसे कर्मकांडी समझे जाओगे। सुनकर भीषण शाप नहीं नंदी चुप रह पाया, शंकर का अपमान किसी गण को भी ना भाया। क्रोध से सारे गण खीझे, रिद्धि सिद्धि का शंकर भोले हमको वर दीजे। हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे, हमारा नमस्कार लीजे। आगे की कथा सुनने के लिए कृपया Prisha Rajsi चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।